Ajmer दौरे पर आए खेल मंत्री अशोक चांदना ने कहा कि प्रदेश में बिगड़ती खेलों की दशा में अब congress सरकार सुधार लाने की कोशिश कर रही है और इसके लिए धरातल पर काम भी शुरू हो चुका है। उन्होंने कहा कि खिलाड़ियों की सबसे बड़ी परेशानी थी कि उन्हें बाहर खेलने जाने के लिए समय पर पूरा भत्ता नहीं मिलता और इससे उन्हें आर्थिक परेशानी का सामना करना पड़ता है और इसी को देखते हुए सरकार अब स्पोर्ट्स स्कॉलरशिप शुरू करने जा रही है, जिससे उनको अब आर्थिक परेशानी से नहीं जूझना पड़ेगा। चांदना ने साथ ही कहा कि नौकरियों में खिलाड़ियों के लिए 2% Kota है, लेकिन उसकी जटिलता के कारण Kota पूरा नहीं होता है और उसको लेकर भी सरकार प्रयास कर रही है।
जब मुझे पता लगा कि Ajmer प्रीमियर लीग यहाँ पर ऑर्गेनाइज हो रही है, तो जहाँ स्पोर्ट्स होता है वहाँ मैं अपने आप पहुँच जाता हूँ, लेकिन जहाँ स्पोर्ट्स को बढ़ावा देने की ज़रूरत होगी वहाँ हम लोग स्पोर्ट्स को बढ़ावा देकर प्रदेश के युवाओं को एक नई दिशा देने का काम करने की कोशिश करेंगे। इस खेल मैदान में मैं भी खेला हुआ हूँ और तकरीबन Rajasthan के सभी क्रिकेट के मैदानों में मैं खेला हुआ हूँ। मुझे पता है काफ़ी जगह पर सुविधाओं की ज़रूरत है। आने वाले वक्त में अभी 4 महीने 5 महीने हुए हैं सरकार को आए हुए। इस सरकार में पार्लियामेंट के चुनाव भी आ गए, 2 महीना आचार संहिता थी। इन 3-4 सालों में आप लोगों को देखने को मिलेगा कि किस प्रकार खेल बढ़ेगा और खेल की सुविधाएं बढ़ेंगी।